Welcome दोस्तों, फिर से हम आपका स्वागत करते हैं इस law of attraction की सीरीज़ में, जिससे हम, जिसमें हम राम सर के साथ थोड़े से क्वेश्चन करेंगे law of attraction के बारे में। तो Ram sir, law of attraction के बारे में बहुत जो चीज़ें हमें बताई जाती हैं, हमें बताई जाती हैं कि आपको एक पर्टिकुलर frequency के साथ कनेक्ट करना होगा। आ, वो कहते हैं रेज your vibrations, आप मनी की frequency के साथ जुड़ें मनी को अट्रैक्ट करने के लिए। तो मेरा सवाल ये है कि हम इस पर्टिकुलर frequency के बारे में पहले तो जाने कैसे, क्योंकि वो ये नहीं बताते ये पर्टिकुलर frequency इतनी है 98.7, ये frequency 98.7 है, आप कनेक्ट कर लीजिए, अनलिमिटेड पैसा यूनिवर्स आपको भेजने लगेगा। और इसी में ही दूसरा सवाल मेरा आता है जो थोड़ा सा अजीब आपको लग सकता है कि पैदा तो मैं एक मनुष्य की तरह हुआ हूँ और अब frequency के चक्कर में मुझे एंटीना बनना पड़ रहा है, तो अब मैं आई मीन मैं इस चीज़ को कैसे देखूं?
आ, ये बहुत ही अच्छा सवाल है, लेकिन इसको मैं जिस तरह से समझ सकता हूँ, मेरे पास अब दो चीज़, पहले क्वेश्चन में दो चीज़ें आई हैं कि पैसे की frequency के साथ मैं जुड़ूं और मुझे नहीं पता वो, वो frequency कितनी है, लेकिन मुझे इतना तो पता है कि जो पैसे वाले लोग हैं उनके क्या बिलीफ्स हैं, उनकी वैल्यूज़ क्या हैं और वो किस तरह से आइडेंटिफाई करते हैं सिचुएशन को।
Right, करेक्ट, right,
फॉर एग्जांपल, हर पैसे वाला आदमी या सक्सेसफुल आदमी, उसका एक बिलीफ होता है कि भाई everything is achieved by commitment. हर एक चीज़ को आप कमिटमेंट के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ, मोटिवेशन के साथ।
right,
उनके साथ अगर कोई भी चीज़ गलत होती है और उनको उनके मनपसंद समय पर उनको रिजल्ट नहीं आते, तो वो मिजरीज नहीं क्रिएट करते अपने लिए, रोना नहीं रोते, रिश्तेदारों के पास वो जाकर अपनी अपनी गाथा नहीं गाते हैं जो एक आम आदमी गाथा है, बल्कि वो इमीडिएटली एक चीज़ को सोचते हैं जो उनके चीज़ से, जो उनके बिहेवियर से टपक छलकता है, वो ये है कि everything happens for a purpose.
राइट,
वो इस फे, फेलियर को फेलियर के रूप में नहीं लेते, बल्कि फीड फॉरवर्ड के रूप में लेते हैं। हम तो feed back कहते हैं, मैं अक्सर फीड फॉरवर्ड कहता हूँ।
okay, feed forward, okay,
feed forward का मतलब है कि भाई यो जो मैंने यहाँ पर फेलियर इकट्ठा I mean लिया है, इसे मैं आगे बढ़ने के लिए कैसे प्रयोग करूँ। यानी कि मुझे लोगों ने, मेरे पार्टनर ने धोखा दे दिया है।
okay, जी,
धोखा इसलिए दिया कि मैं कैजुअल था, मैंने पेपर्स को पूरी तरह नहीं लिया, मैंने ह्यूमन साइकोलॉजी को नहीं समझा, मैंने रेपो बनाने के तरीके नहीं समझे, मैंने ह्यूमन स्किल्स को नहीं सीखा। तो जो सक्सेसफुल आदमी है वो अगली बार इन सब चीज़ों को, इस गैप को पूरा करता है। और याद रखिएगा, जब आप पैसा कमाते हैं या किसी चीज़ को अट्रैक्ट करते हैं तो आप इस गैप को सिर्फ पूरा करते हैं। You are filling the gap या प्लगिंग the gap. Gap को पूरा करना ही सक्सेस है।
इसका मतलब यह है कि जब मुझे पैसे की frequency नहीं पता, पर मुझे इतना पता है कि कैसे एक सक्सेसफुल आदमी या पैसे वाला आदमी अपने आप से रिलेट करता है, लोगों से रिलेट करता है, अपने लक्ष्यों से रिलेट करता है।
राइट।
उसके पास कुछ बिलीफ्स होते हैं। उसका बिलीफ ये होता है कि make your vocation your vacation. आप अपने काम को ही इतना बढ़िया बनाइए, इतना बढ़िया मज़ेदार बनाइए कि वो आपको आपकी पिकनिक लगने लगे। आम आदमी इसका उल्टा करता है, वो कहता है अब तो मुझे मेहनत करनी है और इसमें संघर्ष करना है, फिर मैं एक दिन एंजॉय करूँगा। खास आदमी उस मोमेंट को उसी पल एंजॉय करता है, यानी कि वो पैसा कमाते हुए भी, फेलियर को लेते हुए भी, सफल होते हुए भी पूरे आनंद के साथ एक एक प्रोसेस को लेता है और इस प्रोसेस की जानकारी उसे होनी चाहिए। उसी तरह से एक आम आदमी है, छोटी-छोटी बातों से रिश्ते खराब कर लेता है, लेकिन कभी भी एक बड़े आदमी को आप देखेंगे वो रिश्ते को खराब करके नहीं चलता।
जी।
अगर ख़राब भी हो रहा है तो वो उस समय हाथ भी गर्मजोशी से मिलाएगा, चलते हुए मुस्कुराते हुए लेगा, क्योंकि वो एक चीज़ जानता है कि people are the real assets in life. तो अगर हम इन फ्रिक्वेंसीज को अपने आप लेने लगें तो डोंट यू थिंक कि we are identifying ourselves as a rich person. और रिच लोगों के बीच में जाने से अगर मुझे डर लग रहा है तो मेरी frequency काम नहीं कर रही है,
राइट, आपने कहा था कि कल आपने बताया था कि आपकी बॉडी ही आपको काइंड ऑफ मैसेज देती कि राइट।
मैसेज दे देगी। मान लेते हैं आम एक रिच आदमी को देखकर मुझे घृणा हो रही है उससे कि ये तो गलत आप पैसे से कमा कर आया, उसने तो टैक्स की चोरी करी है, उसने तो ऐसे नहीं करना चाहिए था, वैसे नहीं करना चाहिए था। तो हम सारा पैसे के ऊपर डाल देते हैं रेस्पॉन्सिबिलिटी।
राइट।
पर मैं ये भी तो देखता हूँ कि गरीब लोगों को भी मैंने देखा, वो भी शराब पीते हैं, वो भी बीबी बच्चों को मारते हैं, वो भी एक दूसरे का गला काटते हैं, उनके पास भी वो भी ड्रग ले लेते हैं। लेकिन हमने उनको उस तरह से नहीं लिया, हम पैसे को उसका रेस्पॉन्सिबिलिटी बना, रेस्पॉन्सिबल बना देते हैं। पैसे की और उस आदमी के रिश्ते दोनों अलग हैं। पैसा एक एनर्जी है जिसे वो लिए घूम रहा है, पैसा तो एक माचिस की तरह है जिससे आप एक दीपक भी जला सकते हैं और एक आग भी लगा सकते हैं। ये आपके ऊपर है, पैसे की इसमें कोई गलती नहीं है।
जी।
आप एक आप बारूद में माचिस लगाएंगे तो पूरा मकान उड़ जाएगा, लेकिन उसी बारी उसी माचिस से आप किसी को रास्ता दिखा सकते हैं, एक बच्चे की कैंडल को ऑन करके उसे रात भर पढ़ने का आई मीन मोटिवेशन दे सकते हैं।
डेफिनेटली।
तो ये तो रही आई मीन पैसे की एनर्जी या frequency.
frequency को मैच करने के लिए।
हाँ, दूसरी बात ये भी है कि जो एक यूनिवर्सल एनर्जी है जहाँ से हम चीज़ों को लेते हैं, जिसको हम जैसा मैंने पिछली वीडियो में अद्वैत सिद्धांत की बात करी थी, वो यूनिवर्स में एक एनर्जी है।
जी।
उसकी खास बात यह है कि वो हर चीज़ का रॉ मटेरियल है। ये जो भी चीज़ हम देख रहे हैं किसी रॉ मटेरियल से बनी है। और उसके बाद बात यह है कि वो हम लोगों को एक क्रिएटर बना देती है कि तुम कुछ सोचो। एक आदमी सोचता है, पशु नहीं सोचता, वो तो सिर्फ अपनी जनरेशन को बढ़ाता है और सर्वाइवल को रखता है। लेकिन एक आदमी के पास सोचने का तरीका है कि ये माइक का ये कलर कैसा होना चाहिए, ये फैब्रिक कैसा होना चाहिए, ये मकान कैसा बनना चाहिए। जैसे ही मनुष्य सोचता है तो यहाँ पर वो एक ऑब्जर्वर इफेक्ट को एंजॉय करने लगता है।
एंजॉय करते ही उसके लिए वो सारी तैयारी हो जाती है यूनिवर्स में, नए रॉ मटेरियल तैयार हो जाते हैं, लोग उसे मिल जाते हैं, ठीक है ना। जैसे ही वो इस जर्नी को पूरा करता है, समझ लीजिएगा वो उस एनर्जी के साथ जुड़ चुका है।
जी।
लेकिन अगर वो कह रहा है कि नहीं मैं तो नहीं कुछ करूंगा, मैं मेरे लिए कोई और ही कर दे, तो इसका मतलब है आपने उस एनर्जी के साथ अभी संबंध ही नहीं बनाया। वो एनर्जी में डायनामिज्म है, रुकना नहीं है। इसीलिए कहा जाता है कि जो यूनिवर्सल एनर्जी है अद्वैत सिद्धांत, वो डायनामिक है, वो हमेशा एक्सपेंड कर रही है। अगर आप एक्सपेंड नहीं कर रहे, रोज आप ग्रो नहीं कर रहे हो और आप अपने आप को डी ग्रो कर रहे हो, तो उस एनर्जी के खिलाफ हो। उस एनर्जी में थॉट है कि उसे पता है कि नीम के पेड़ को कड़वा रखना है, आम के पेड़ को कैसा रखना है।
मीठा।
इसका मतलब यह है कि जब उसके पास थॉट है तो आपके पास भी तो थॉट है। आप अपने थॉट को तो गलत कर रहे हो, वो अपने थॉट को ठीक कर रहा है, तो आप उसकी एनर्जी के साथ कहाँ जुड़े हुए हो? जैसा मैंने एक्सपेंशन बताया है कि वो एक्सपेंड कर रहा है, उस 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 एनर्जी के पास बेहद प्यार है, उसमें सतचित आनंद है।
जी।
सतचित आनंद का मतलब होता है अल्टीमेट उसकी एग्जिस्टेंस है यहाँ पर। तो आपको भी एग्जिस्ट रहना पड़ेगा उस मोमेंट में, जिससे जब आप कहते हैं कि अपने पल में, आई मीन वहाँ पर प्रेजेंट रहो, यानी कि नाउ इस मोमेंट को जियो। वह अपने मोमेंट को जीता है। सत चित, उसमें कॉन्शियसनेस है और आपके पास भी कॉन्शियसनेस है, लेकिन आपकी कॉन्शियसनेस अगर किसी को बर्बाद करने के लिए है तो वो उसके पास नहीं है। उसी तरह से आनंद, उसके पास करुणा है, वो आपके थॉट पर काम करता है। सांख्य दर्शन में लिखा है कि प्रकृति अपने पुरुष के लिए तैयार रहती है कि अगर जैसे ही पुरुष यानी कि क्रिएटर कोई भी चीज़ क्रिएट करेगा तो मैं अनलिमिटेड सपोर्ट करने के लिए प्रकृति कहती है कि मैं तैयार हूँ, मैं रॉ मटेरियल देने को तैयार हूँ।
जी।
इसका मतलब है कि आपके पास भी करुणा होनी चाहिए जब आप ग्रो करें, आपके पास भी स्नेह होना चाहिए। जब ये इमोशन आप जीते हैं तो इसका मतलब है कि आप उस frequency के साथ जुड़े हुए हैं। frequency और ऐसी कुछ नहीं है वहाँ पर। frequency का मतलब है कि उस नेचर को देखिए। जैसे आप किसी भी आदमी के साथ जब रेपो में होते हैं, जब रेपो में होता है तो आपको क्या दिखाई देता है? ऐसा लगता है कि आप और वो आदमी एक सिंक्रोनाइजेशन में चल रहे हैं।
दोनों आदमी एक हैं। राइट।
इवन आपके एक्शंस भी मैच हो जाते हैं, टोन मैच हो जाती है, क्योंकि आप एक डीपर वैल्यू के साथ जुड़े हुए हैं, डीपर पर्पज के साथ जुड़े हुए हैं। ये रेपो आप जब भी पैसे के साथ, पैसे वाले लोगों के साथ, पैसे के लिए जो पर्पज है उसके साथ, पैसे के लिए जो आइडेंटिटी आपको चाहिए उसके साथ, पैसे, पैसा आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, वो इमोशनल वाई के साथ जब आप सिंक में होते हैं, आप उस एनर्जी को एंजॉय कर रहे होते हैं।
तो तभी हम अ, पैसे की frequency के साथ कनेक्ट होते हैं।
जब आपके पास बड़ा वाई होगा, जब आप जहां पर पैसा है उस, उस अपॉर्चुनिटी के लिए आप आई मीन सिंक में हैं। जो लोग पैसा आपको देंगे, पैसे की एडवाइस देंगे, पैसे की अपॉर्चुनिटी देंगे, उन लोगों के साथ आपका कोई इमोशनल दुश्मनी नहीं है। यानी कि पहले से ही आपने प्रीकंसीव्ड नोशन नहीं रखी है, पूर्व धारणा नहीं रखी है कि तो खराब होते हैं।
तो आप उस frequency में हैं और आपने पहले से ही धारणा ले लिया कि नहीं वो सब खराब है, मैं ही ठीक हूँ, तो फिर आप उस frequency के साथ नहीं जुड़ेंगे।
Great. ओके.
अब रही वो एंटीना की बात कि मैं तो एंटीना बन के रह जाऊंगा। एग्जैक्टली, देखिए जब हम पैदा होते हैं हमारा रोल तो एक ही होता है। देखिए अगर मैं कहूँ यहाँ पर, यहाँ पर दो चीज़ें हैं। एक है अल्टीमेट मिशन, यानी कि मेरा अल्टीमेट लाइफ का गोल, वो तो गोल आएगा कि मैं खुश रहना चाहता हूँ और मैं खुशी से इस दुनिया से जाना चाहता हूँ।
Right.
इसको हम मिशन कहते हैं, इसी को हम प्राइम पर्पज भी कहते हैं। ये मेरा लास्ट है, यानी कि ये मेरा प्राइम है, ला, लास्ट नहीं कहूँगा, ये अल्टीमेट है, यानी कि मेरा फोकस इस पर रहेगा। इसको पूरा करने के लिए हमें एक स्पिरिचुअल नीड की भी जरूरत पड़ती है कि मुझे हमेशा ग्रो भी करना होगा पॉजिटिव वे में और मुझे कंट्रीब्यूट भी करना होगा।
Definitely.
लेकिन, लेकिन अब आपको एंटीना भी बनना होगा। क्यों? क्योंकि जब आप इस जर्नी पर चल रहे होंगे तो आपको कपड़े भी अच्छे चाहिए, आपको एक कार भी चाहिए, एक नहीं कल अगर आपकी टीम बड़ी है तो सौ कार भी चाहिए। आपके पास हो सकता है कि खुद के लिए आपके लिए दस बीस लाख रुपए की जरूरत काफ़ी थे, लेकिन हो सकता है कि जब आप बड़े मिशन को देख रहे हैं तो वहाँ पर बड़े मिशन के लिए आपको सौ करोड़ की ज़रूरत पड़े। अभी आप अकेले भी खुश रह सकते थे किसी कुटिया में पड़े हुए, लेकिन एक बड़े मिशन के लिए आपको अट्रैक्ट करने हैं बढ़िया लोग भी, यानी कि वो लोग जो आपके साथ चलें। इवन उस मोटिवेशन को भी आप उस मिशन से तो ले ही रहे हैं, लेकिन कई बार आपको लगेगा कि आपके लिए तालियां भी बजनी चाहिए लाइफ में, तो उस तालियों को भी आपको I mean attract करना पड़ेगा। यानी कि आप बेसिकली दिखाई लोगों को ये दे रहा है कि आप सिर्फ एक एंटीना बने हुए हैं, लेकिन आप जानते हैं ये एंटीना एक बड़े पर्पज के लिए है। एक एंटीना ये जो लगाया गया है ये बड़े पर्पज के लिए है, क्योंकि ये मुझे वहां तक लेकर जा रहा है। तो एंटीना बनना गलत नहीं है, लेकिन आपकी प्राइम आइडेंटिटी नहीं मरनी चाहिए। ऐसा ना हो जाए कि बस आप कार वाले ही बनकर रह जाएं।
जी।
फॉर एग्जाम्पल कि आपने कहा मुझे एक कार चाहिए, law of attraction से कार तो आ गई और कार के परे कुछ नहीं है, तो ये कार थोड़े दिन बाद आपके लिए दुख, दुख देने ही वाली है।
राइट।
इस पर ना तो आप कपड़ा लगाएंगे ना इसका दरवाज़ा खोलेंगे, क्योंकि इसका कोई, इसके परे आपका कोई पर्पज नहीं था। और कार आने के बाद आपको लगेगा now what next, और what next रहा नहीं। तो जीवन में जो लाइफ जीनी है वो अल्टीमेट मिशन को देखते हुए जीनी है। और जो फिर बाकी गोल हैं कि आपको ये फिल्म लॉन्च करनी है, ये हीरो भी बनना है, या शादी भी करनी है, या मकान भी बनाना है, या कार भी लेनी है, या ज़मीन भी खरीदनी है, या एक फाउंडेशन भी खोलनी है, उसमें मुझे, अ, बच-, बच्चों के लिए कुछ करके जाना है, वो सारे करने हैं। लेकिन आपको पता है कि धागा जो इस माला का धागा है वो पूरी तरह से मेरे लिए क्लियर है।
क्लियर है।
हाँ, नहीं तो फिर आप एंटीना बन के ही रह जाएंगे।
<laughs> ग्रेट सर। सर मेरा एक एक और सवाल है, आपका जो क्लासेस चलती हैं मॉर्निंग में गॉड ऑफ मिरेकल की, उसमें आप एक चीज़ कहते हैं जो आप एक्चुअली मांग रहे हो वो ऑलरेडी अभी किसी के पास है। तो जब हम अफर्मेशन करते हैं कि I am attracting money, तो ये सही है या फिर मेरे को ये अफर्मेशन करनी चाहिए कि I am attracting the opportunities जो मेरे को पैसा देंगी?
हाँ, यहाँ पर एक बहुत बड़ी गलती हो रही है हमारे देश में। मैं देश का ही कहूँगा क्योंकि मैं अपने देश के लोगों को देख रहा हूँ और मेरे पास हज़ारों स्टूडेंट आते हैं हर बार मेरी वर्कशॉप में भी और पेड वर्कशॉप में भी, और मेरे गॉड ऑफ मिरेकल की जो वर्कशॉप है, बाय द वे नाम आ गया तो हम, मैं ये बताना चाहता हूँ कि मेरी एक बुक है हिंदी, इंग्लिश और गुजराती में, उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा।
राइट।
ये बातों बातों में आ गई, शायद आपने मैनिफेस्ट करी है। उसका नाम है awaken the God of miracles, चमत्कारों के देवता को कैसे जागृत करें। और उसकी दो घंटे की वर्कशॉप भी है जिसमें मैं टेलीपैथी, टेलीकिनेसिस के बारे में बताऊँगा। उसका भी लिंक मैं नीचे दे दूंगा।
जी।
तो जितने भी लोग उस किताब को डाउनलोड करना चाहते हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, वो मेरी तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट है। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि यहाँ पर एक चीज़ समझनी होगी कि क्वांटम फिजिक्स ने ये पाया है कि जो एटम के अंदर एनर्जी है और एनर्जी के अंदर अगर हम उसे ऑब्जर्व करते हैं तो एक पार्टिकल बनता है, इन दोनों का एक कनेक्शन है।
जी।
कनेक्शन ये है कि जो एनर्जी है वो 99.5 बार 9 आएगा, 99.99999% है, और वो जो पार्टिकल बना है वो 0.00001% बना है, क्योंकि इतना ही बचा।
जी।
इसका मतलब है कि इस पूरे यूनिवर्स में जो चीज़ें आपको विजिबल है, ये मकान है, गाड़ियां हैं, आदमी हैं, सड़कें हैं, पेड़ हैं, पहाड़ हैं, और ये पूरा यूनिवर्स है, समझ गए। इसका मतलब यह है कि ये जितनी चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं इस यूनिवर्स में, ये सिर्फ point four times zero, point zero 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 one percent है, और जो अभी एनर्जी बाकी है, यानी कि जो रॉ मटेरियल बाकी है, वो अभी ninety nine point nine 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 percent बाकी है। अब गौर से सुनिएगा, मान लेते हैं मेरे पास दस लाख रुपए हैं और ये दस लाख रुपए ही point zero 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 one percent है इस यूनिवर्स में, और वो मेरे पास है।
नहीं।
और ऐसे में कोई कह रहा है I I I am attracting money, I am attracting money, तो whose money you are attracting? My money, और ये मेरी है तो मैं तुम्हें क्यों दूंगा, क्यों क्यों दूंगा भाई?
जीवन में नहीं दूंगा मैं तो।
मेरे पास मान लेते पांच फ्लैट हैं, ठीक है ना, और मेरे पास आई मीन छः लोग हैं फैमिली में, मैं अभी भी एक फ्लैट कम है, और आप कह रहे हैं कि जी मैं मैनिफेस्ट करूंगा आप वाला एक फ्लैट, भाई मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ना दूं,
और साथ में ये भी कोशिश करूंगा एक और मुझे छह सातवां और मिले।
एक और ले लूं। हाँ, तो इसका मतलब है कि आप क्या कर रहे हैं, आप उस लिमिटेड एनर्जी पर ध्यान दे रहे हो, लिमिटेड क्रिएशन पर ध्यान दे रहे हो, लिमिटेड क्रिएशन पर, जो पार्टिकल है, जो मैटर है।
राइट।
गड़बड़ ये कर दी है लोगों ने कि लिमिटेड के ऊपर वो I mean law of attraction लगा रहे हैं, मैनिफेस्टेशन लगा रहे हैं। अरे आप क्या कर रहे हो भाई? अगर देखो सिंपल सी बात है, एक चीज को समझने की कोशिश करिएगा, इस यूनिवर्स में कितना पैसा है, है ना, लेकिन जब सुबह एक रिक्शा वाला आता है ना, कॉलोनी के सामने खड़े रहते हैं पांच सात रिक्शा वाले, तो जो पुलर, रिक्शा पुलर है उसका पता है क्या रहता है, मुझे ढाई सौ रुपये मिल जाएं, और उसे मिल भी जाते हैं।
जी। राइट।
वहीं पर एक ऑटो वाला खड़ा होता है, वो भी रिक्शा है लेकिन वो ऑटो रिक्शा, वो कहता है मुझे सात सौ आठ सौ रुपये मिल जाएं, उसे भी उतने मिल जाते हैं।
राइट।
उसी कॉलोनी से एक आदमी निकलता है, वो कहता है मुझे आज पच्चीस हज़ार रुपये मिल जाए, उसे उतने मिल जाते हैं। और एक इसने जिसने एक कॉलोनी बसाई हुई है, वो कह रहा है कि मुझे ढाई सौ करोड़ मिल जाए, उसे भी मिल जाते हैं।
सवाल यह है कि आपने अपने फोकस को कितना छोटा या कितना बड़ा किया है। गड़बड़ ये हो गई है कि हम सिर्फ और सिर्फ क्रिएटेड चीज़ों को मैनिफेस्ट करने की बात कर रहे हैं। आपने जो दूसरी बात बोली है कि what should we attract, we should attract 99.99999% को अट्रैक्ट करना है, और वो अपॉर्चुनिटी दे रहा है आपको। और प्रकृति ये कह रही है कि मैं कृति से पहले आपको सारा रॉ मटेरियल दे रही हूं, तुम सिर्फ एक बार तैयार हो जाओ क्रिएशन के लिए। आप कहते हैं नहीं मैं क्रिएशन नहीं करूंगा, मैं लोगों का जो क्रिएटेड है उसे छीनूंगा।
मुझे तो कार्य दे दो।
भैया उसमें तो ताकत लगानी पड़ेगी, उसमें तो एक आदमी को छोड़ना पड़ेगा तब तुम तक आएगा। इसीलिए यूनिवर्स में जो लोग ये कहते हैं ना कि यहाँ बहुत कंपटीशन है, वो वो कहते हैं जिनकी सोच में सिर्फ ये पार्टिकल है, यानी कि क्रिएटेड है, कि यहाँ कंपटीशन बहुत है, इस कौर के पीछे दस लोग हैं। अरे भाई क्यों? ये जब एक्सपेंड कर रहा है यूनिवर्स तो आपका कंपटीशन ही खत्म हो गया। जब यहाँ एक्सपेंड कर रहा, आप जैसे ही पैदा हुए हैं, यूनिवर्स ने आपकी जगह बनाई है, एक्सपेंड कर दिया है, आपके लिए नया रॉ मेटल तैयार है, नई एनर्जी तैयार है, आपको हवा की कोई गारंटी, आई मीन हवा के लिए सांस लेने में कोई कंपटीशन चल रहा, पानी में कोई कंपटीशन चल रहा, धरती पर कोई कंपटीशन बढ़ रही है वो दूसरी बात है, लेकिन कोई कहीं कंपटीशन ही नहीं आपके लिए।
राइट। बिल्कुल नहीं। नहीं। बिल्कुल नहीं।
रोशनी ऊपर से आ रही है, कंपटीशन चल रहा नहीं चल रहा ना। तो जब भी आप ये कहते हैं जब कि मैं कंपटीशन बहुत है इस दुनिया में, याद रखिएगा ये हारे हुए लोगों का फोकस है, और बहुत लोगों को बुरा भी लगेगा जब ये सुन रहे हैं, पर मैं चाहता हूं कि उन्हें बुरा लगे।
नहीं।
देयर इज नो कॉम्पिटिशन. आप अपनी तैयारी करो ना, आप अपनी जगह बनाओ ना।
राइट।
यहाँ नहीं थी एनएलपी जब मैंने शुरू किया, मैंने अपनी जगह बना ली और मेरे बाद मैं देख रहा हूं कि हजारों लोगों की, और उतना ही बढ़ता जा रहा है, क्योंकि जैसे जैसे आप एक्सपेंड करेंगे अपने थॉट को, यूनिवर्स कहता है कि और एनर्जी लो। इसीलिए इसने कहा है कि जितने लोग यहां पर क्रिएटर बन जाएं, जो भी आप क्रिएट करना चाहें, कितना भी क्रिएट कर लें, सबकी जगह है यहां पर। बस इतना सा रखना है कि आपको उस एनर्जी को कोलैप्स करना है, उस एनर्जी को तब्दील करना है अपनी क्रिएटिविटी क्रिएशन में।
जी। आ, बहुत अच्छा बताया सर आपने। और इससे पहले उत्तर में आपने बताया था वी क्रिएट आवर मिजरीज, लेकिन इसको थोड़ा सा आप और ज़्यादा एक्सप्लेन करिए, क्योंकि मैं अपनी मिजरीज क्यों बनाऊंगा? मुझे तो क्लियर है ना मुझे क्या चाहिए। मैं मैनिफेस्टेशन में लगा हुआ हूँ, मैं अपनी अफर्मेशन कर रहा हूँ, मुझे क्लैरिटी है। तो वो तो मैं अपनी मिजरीज किस लेवल पे जाके बना रहा हूँ?
हाँ, वो इसलिए बना रहे हैं कि आपको, हमें पता ही नहीं होता कि हम अपनी मिजरीज को बनाते हैं, क्योंकि हमारे माइंड की प्रोग्रामिंग कुछ इस तरह से, उसे बेसिक को समझना, पहले स्टेप को समझना।
जी।
फॉर एग्जाम्पल, जब बच्चा छोटा सा होता है, वो खेल रहा है, वो जो खेल रहा है उसके लिए वो एक इवेंट चल रही है, कोई खास बात नहीं चल रही उसके लिए, उसकी रोजाना की एक्टिविटी, वो खेल रहा है। लेकिन अगर उसका हाथ एक बार गर्म तवे पर आ जाए, वो एकदम से ऐसे करता है, ठीक है ना।
बिल्कुल।
अब जीवन भर उसका एक बिलीफ आ गया कि तवे पर हाथ नहीं रखना। ये माइंड की बहुत पॉजिटिव इंटेंशन है, क्योंकि वो याद दिला रहा है कि भाई ये गलत हुआ तेरे साथ, इसको मैं मेमोरी में डाल देता हूँ।
यानी कि जो भी हमारे लिए गलत इवेंट आती हैं या हमने उन्हें गलत तरीके से डिलीट, डिस्टोर्ट, जनरलाइज किया, तो हमारे माइंड को उसे स्टोर करने की आदत होती है, ये इंटेंशन के साथ कि ये लाइफ में अगर ये इवेंट आती है तो ये बच जाए आदमी।
जी।
लेकिन वो हमारी अज्ञानता के कारण वो इवेंट धीरे धीरे हमारे, हमारी प्रोग्रामिंग बन जाती है, वो हमारी प्रोग्रामिंग बन जाती है। फॉर एग्जाम्पल, किसी ने मुझे इंसल्ट किया और मुझे बुरा लग गया उस समय, तो मेरे माइंड ने उसे रख लिया कि ऐसी घटनाओं से इसे बुरा लगता है तो मैं इसे याद दिला देता हूँ। तो वो लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि मैंने उसको स्टोर कर लिया है, और वो स्टोर करने के बाद उस मोमेंट से मैं निकल सकता था और नई क्रिएटिविटी ला सकता था।
बचाऊंगा।
लेकिन अब मुझे मालूम है या किसी मेरे मेंटर को मालूम है कि ये वहाँ पर फंसा हुआ है और वो मिजरीज मुझे पीछे की तरफ खींच रही हैं, जिनका मुझे पता नहीं है, जिनका मुझे पता नहीं है। इसीलिए एक हैल बन जाती है हमारे अंदर, एक नरक जिसको हम कहते हैं, और धीरे धीरे हम उस नरक का ही आनंद लेने लगते हैं, क्योंकि आपके पास कोई चॉइस नहीं है बाहर की।
जी।
फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं किसी भी जगह रह रहा हूँ तो मुझे लगता है बस यही रियलिटी है, जिसको हम कुएं का मेंढक कहते हैं। जब हम एक गांव में रहते हैं तो ऐसा लगता है बस यही मेरी लाइफ है। फिर गांव से हम शहर जाते हैं तो लगता है यार ये एक्सपेंड हुआ, फिर बड़े शहर में जाते हैं, फिर दो, और फिर हम बाहर जाते हैं तो लगता है यार ये तो सारा ही कुछ बदला हुआ है, ठीक है ना। तो कई बार जो हमारी मिजरीज हैं वो हमारी रियलिटी बन जाती हैं और उस रियलिटी को हम अपना पोजेशन बना लेते हैं। हमारी इतनी कंडीशनिंग हो जाती है कि हम उससे बाहर नहीं सोचते, क्योंकि बाहर जैसे ही सोचेंगे तो unknown devil is, I mean known devil is better than unknown devil.
fear.
वो ये नहीं पता कि वो कैसे हमें हैंडल करना होगा। हम वो कहते हैं कि यार यही ठीक है, इतना तो मैं हैंडल करना सीख ही गया हूँ। इसलिए हमारी मिजरी क्रिएटेड होती है, आती हैं वो इसलिए कि हमें वो कुछ बचाती हैं, लेकिन फिर वो हमारा परमानेंस स्टेट क्रिएट कर लेती हैं।
जी, और आप शायद एक बात भी कहते हैं कि we enjoy our miseries, so when we enjoy our miseries तो हम law od attraction के अगेंस्ट काम कर रहे हैं, राइट?
हाँ, या फिर आप law od attraction को नहीं एंजॉय कर पाएंगे जब तक आप अपनी मिजरीज को एंजॉय करेंगे। और आपका ट्रेनर आ गया सो कॉल्ड, वो कहेगा नहीं you are attracting happiness, you are attracting happiness, और आपका इंटरनल क्या है कि I am enjoying my miseries, तो आप अगेंस्ट अपने आप कैसे चलेंगे?
misery
और जो उसमें जिसकी फाउंडेशन सॉलिड होगी वही तो जीतेगा ना। And it is one of the reasons कि आम आदमी कम, बहुत कम उसको law od attraction मिलता है, खास आदमी को मिलता है, क्योंकि आम आदमी के पास अपनी मिजरीज की फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग होती है और वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता।
जो कल आपने बताया था।
उसके अपने थॉट होते हैं। कई बार मैं लोगों से कहता हूँ यार थोड़ा सा अपना पैसा खर्च कर, थोड़ा सा समय खर्च कर और तू अपने पास्ट को एक बार रिपेयर कर ले। जब भी मैं, मैं बीमार था तो मेरे कई फ्रेंड्स ने कहा कि यार क्यों पैसा खर्च कर रहे हो यार, काहे को आई मीन पैसे को बर्बाद कर रहे हो, ठीक है ना, हो जाएगा ऐसी दवाई खा लो। लेकिन अंदर से एक आवाज़ आई कि यार अगर मैं अपने ऊपर खर्च नहीं करूँगा तो मैं अपने आप ही को डिस्काउंट कर रहा हूँ। इसीलिए आप देखेंगे कि आम आदमी अपने ऊपर खर्च नहीं करेगा, समय को भी और पैसे को भी। वो सिर्फ ये सोचेगा कार के ऊपर खर्च कर दूंगा जो दस साल नहीं चलेगी, ड्रेस के ऊपर खर्च कर दूंगा, ठीक है ना, बाइक के ऊपर खर्च कर दूंगा, शादी करूंगा बच्चों की वहाँ खर्च कर दूंगा, लेकिन अपने ऊपर नहीं खर्च करूंगा एक भी पैसा, क्योंकि उसे ये लगता है कि अपने ऊपर खर्च करना पाप है और मैं अपने ऊपर खर्च करूंगा तो ये गिल्ट देगा।
जी।
आदमी को इस तरह से ट्रेंड कर दिया गया सोसाइटी में कि अगर मैं अपने ऊपर खर्च करूंगा तो मुझे गिल्ट आएगी, अपराध बोध आएगा, लोग क्या कहेंगे। इसीलिए वो ना तो बेहतर एजुकेशन, अपने आप को एजुकेट करने की कोशिश करते, बेहतर अपॉर्चुनिटी उनकी वेट करते रहते, लेकिन वो नहीं करते और वो एक चेन में बंधे रहते हैं। ऐसे में वो law of attraction को लगाते हैं, इसलिए नहीं कि मुझे इंप्रूव कर दे, इसलिए नहीं कि मुझे क्वालिफाई करे। अगर मुझे law of attraction करना हो तो मैं एक ही बात कहता हूँ कि मुझे क्वालिफाई करिए, क्योंकि मैं जितनी बढ़िया सेल्फ इमेज के साथ रहूँगा उतना ही बड़ा ज़्यादा मैं कलेक्ट करूँगा। अगर मेरी छोटी सी सेल्फ इमेज है, पात्रता इतनी सी है, जो मैं कल बात कर रहा था इससे पहले वीडियो में, अगर पात्रता इतनी है तो इतना ही तो आएगा।
इतना ही मिलेगा।
अगर आपके आपके बर्तन में दो किलो का पानी आए तो दो ही किलो आएगा, तीसरा किलो कहाँ डाले ऊपर वाला? तो ऊपर वाला कहता है मैं उसको डाल देता हूँ जिसके पास पात्रता ज़्यादा है, वो अंबानीज है। वो कहता है कि यहाँ कितना भी डाल दो, मैं तो और मांग रहा हूँ। आम आदमी को ये लगता है कि मेरे पास काफ़ी हो गया साहब, अंबानी को ये लगता है तो अभी तो काफ़ी होना बाकी है। कमाल की बात है ना, नई कंपनी बनती है।
तभी उनकी तभी उनकी नई कंपनीज अभी खुलती जा रही हैं।
आम आदमी को लगता है भाई इसका ये बिलीफ है, पता नहीं काम चलेगा नहीं चलेगा। वो एक कंपनी ये लगाता है कि काम चलेगा ही चलेगा, देखेगा ये है वो पैसे की frequency. आम आदमी कहता है भाई ग्राहक का क्या पता आए ना आए, उसे पता है ग्राहक आएगा और वो यहाँ नहीं आए तो इस देश के परे आएगा, बाउंड्रीज के परे आएगा। एक सर्टेनिटी में जीता वो। याद रखिएगा पैसा और सक्सेस हमेशा सर्टेनिटी से आती है। जब आप एक सर्टेनिटी के साथ काम करते हैं कि मेरा यहाँ पर ठेला लगेगा, आज ये ठेला लगेगा, लोग आएंगे और एक दिन ये ठेले से रेस्टोरेंट बनेगा और यहाँ से चेन बनेगी इस रेस्टोरेंट की, चार और आएंगे यहाँ पर।
जी।
जब भी आपकी ये सर्टेनिटी हो जाए, याद रखिएगा आप चीज़ों को अट्रैक्ट करेंगे।
तो सर ये सर्टेनिटी को कैसे अपने माइंड में या अपने बिलीफ्स में फिक्स करें हम कि मैं सर्टेन हो जाऊं कि जैसा आप कहते हैं कि हवा मेरे लिए आएगी, अ, सूरज की रोशनी मेरे मुझे मिली है, सर्टेनिटी मैं अपने माइंड में कैसे लेके आऊं? क्या कोई एक छोटी सी एक्सरसाइज अगर आप बता सके तो बहुत बेहतर होगा।
वेरी ट्रू, वेरी ट्रू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जिस दिन आपके पास सर्टेनिटी आ गई कि मेरी ये बीमारी ठीक होकर मैं स्वस्थ हो रहा हूँ, उस दिन से ये उसी दिन से शुरू हो जाएगा।
हो जाएगी।
ये तो हमारे रेफरेंस कहते हैं और ये तो मेडिकल जर्नल्स में लिखा है कि प्लेसिबो इफेक्ट इमीडिएटली काम करता है, ओवरनाइट लोगों का कैंसर ठीक हो जाता है। मैं कई एग्जाम्पल देता हूँ और वो भी फोर्थ स्टेज का।
जी। जी।
अगर आपको सर्टेनिटी आ जाए कि आप इस मुसीबत से निकलकर एक बहुत अच्छी लाइफ में जी रहे हैं तो इमीडिएटली जर्नी शुरू हो जाएगी। ऐसा लगेगा आपको कोई खींच रहा है। लेकिन आदमी के पास ये सर्टेनिटी नहीं बल्कि डाउट रहता है। उसे डाउट ये रहता है कि शायद मेरे साथ ही गड़बड़ होएगी और उसके साथ पिक्चर बनती रहती है बेकार की। सर्टेनिटी को पूरा करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। आपका माइंड हमेशा हर एक चीज़ को एक, एक लोकेशन और एक क्वालिटी देता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूँ कि आपका अपने मनपसंद खाने को सोचिए, जो आपका मनपसंद फूड है, तो एकदम से एक पिक्चर आ रही है, ठीक है ना, और उसकी एक क्वालिटी है, वो आपको सामने दिखाई दे रहा है, पीछे दिखाई, पास दिखाई दे रहा है, थ्री डायमेंशनल दिखाई दे रहा है, और ऐसा लगा कि तुम उस समय उस खाने को एंजॉय भी कर रहे हो।
डेफिनेटली। पास है, कलरफुल।
लेकिन अगर मैं कहूँ ऐसे खाने के बारे में सोचिए जिसके पास, जिसके लिए आप उदासीन हैं, तो वो खाना कहीं और है, ये वो उस जगह पर ये नहीं है, डिफरेंट है, ये परसेप्शन है।
ऐसा कुछ है ही नहीं। हाँ, डिफरेंट है,
उसी तरह से एक आदमी के बारे में सोचिए कि आप किसी आदमी को बहुत प्यार करते हैं और एक के प्रति आप दूर का रिश्तेदार है, मिल गया तो ठीक है, नहीं मिला तो भूल भी गए, तो इन दोनों की पिक्चर्स में पूरी और क्वालिटी में फ़र्क आ रहा है, पहले तरीके डिफरेंट आ गया।
पहले की तरह ही डिफरेंट, डिफरेंट है दोनों, राइट।
इसका मतलब है आपका माइंड इन दोनों की पिक्चर्स को अलग रखे हुए, इनकी दोनों की कॉकटेल अलग है, इन दोनों की लो, लोकेशन अलग है, इन दोनों की साउंड इवन अलग है, साइज का पिक्चर का साइज अलग है, कलर्स अलग है।
खा के अलग है,
इज़ दैट राइट? इस पूरी तरह से खाके अलग है।
खा के अलग है पूरे तरीके से।
इसी तरह से सोचिएगा कि आपकी लाइफ में फॉर एग्जांपल आप ये कहते हैं मैं पैसे को अट्रैक्ट करने के लिए सर्टेनिटी को क्रिएट करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं आज आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ सभी लोगों को। आपने बहुत सारी चीज़ों को अट्रैक्ट किया है, आपने अपने पेरेंट्स को अट्रैक्ट किया, अगर देखा जाए तो मेटाफेरिक आई मीन डिवाइनली आपने इस दुनिया को अट्रैक्ट किया है।
डेफिनेटली।
उस दिन जिस दिन आप ये का सोल इस बॉडी में आ रहा था उस दिन तो बहुत सारे सोल लाइन में लगे होंगे, लेकिन यूनिवर्स आप ही को चूप प्लान कर रहा था यहाँ लाने के लिए, ठीक है ना।
बिल्कुल।
इसके अलावा आपने बहुत सारी इवेंट को अट्रैक्ट किया अपनी लाइफ में, बहुत सारे लोगों को भी अट्रैक्ट किया। इसका मतलब है आपके पास law osattraction तो था।
बिल्कुल।
अगर आप किसी भी इवेंट में जाएं और एक ऐसी इवेंट को उठा लें जहां पर आपने किसी चीज़ को अट्रैक्ट कर लिया, आपने मान लेते हैं किसी पैसे को चाहा, किसी नौकरी को चाहा, किसी आदमी को चाहा और वो आपकी लाइफ में आ भी गया, तो आप उस पिक्चर को देखिएगा, उस पिक्चर की क्वालिटी के साथ रहिएगा और देखिएगा जब वो पिक्चर आपके दिमाग में चल रही है तो आपको क्या बोलने को मन कर रहा है, wow I have attracted it, I am very blessed and I deserve it, thank you very much, ठीक है ना। पूरी पिक्चर की आपने ले ली।
जी।
अब आप किसी चीज़ को अट्रैक्ट करना चाहते हैं या सर्टेन होना चाहते हैं जो अभी लगता है अनसर्टेनिटी है, मान लेते हैं वो बड़ा पैसा है, आप उस बड़े पैसे को जैसे ही देखेंगे तो ऐसा लगेगा वो दूर की चीज़ निकाल लग रही है, उसमें ऐसा लग रहा है कि वो बड़ा पैसा है तो मैं उसमें छोटा लग रहा हूँ, छोटा लग रहा हूँ, ये सबके साथ पिक्चर आती है।
मैं बहुत छोटा हूँ।
और इस जो चीज़ आपने अट्रैक्ट करी इसमें आपको ऐसा लग रहा है कि इसमें मैं पूरी तरह से काबिल हूँ, मैं चैंपियन हूँ, इज दैट राइट?
चैंपियन हूँ मैं, तो चैंपियन हूँ पूरे तरीके से।
और वहाँ आप छोटे हैं, तो don't you think there the difference of perception?
बहुत ज़्यादा।
इसका मतलब यह है कि हम उस चीज़ के लिए इसलिए डाउटफुल हैं क्योंकि वहाँ परसेप्शन ही माइंड का अलग है। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, लो पैसे की एनर्जी और पैसे वालों के साथ एनर्जी का मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। ये डिवाइन आ गया और शायद किसी ने ये मैनिफेस्ट किया है, वो ये है कि आप अपनी आंखें बंद करके उन लोगों के बारे में सोचिए जिन जो जिन लोगों के पास बहुत सारा पैसा है, जो बहुत सक्सेसफुल है, उन लोगों के बारे में सोचिए। वो एक आदमी भी हो सकता है, दस भी हो सकता है, और ऐसे लोगों को आप जानते हैं। उनकी इमेजेस को देखिए, उनकी क्वालिटी क्या है, उनके कलर्स क्या हैं, कैसे चलते हैं, कैसे बात करते हैं, कैसी उनकी गाड़ियाँ हैं, कैसे उनके चेहरे पर ग्लो है। अब आप उनकी पिक्चर को हटाइए और अपनी पिक्चर देखिए, कि क्या आपकी पिक्चर में भी वही कलर आ रहे हैं, क्या वही लोकेशन आ रही है, क्या वही चाल आ रही है। कई बार लोग कहेंगे मुझे तो मेरी पिक्चर ही नहीं दिखाई देती। आम आदमी के साथ यही प्रॉब्लम है, उसे सलमान खान की, अमिताभ बच्चन की सबकी पिक्चर दिखाई देती है, अपनी नहीं दिखाई देती।
राइट।
इसका मतलब यह है कि अगर आप ये कह रहे हैं कि मेरे मन में रिच लोगों की पिक्चर अलग तरीके की है और मेरी अलग तरीके की है, तो इसका मतलब है कि आप अपने ही सबकॉन्शियस में रिच नहीं है।
क्या गरीब है।
यानी कि आपके सबकॉन्शियस माइंड ने आप ही के साथ पहला गेम खेल दिया कि you are not rich, you are not rich.
Rich.
इसका मतलब यह है कि जब आप रिच नहीं है तो you are not certain to be like this, आप सर्टेन ही नहीं होंगे, क्योंकि आपका माइंड कहता है तुम अलग हो वो अलग है। अगर आप एक काम करें, उन लोगों के बीच में इमेजिन करें कि आपके पास एक डिवाइन डिवाइन रिमोट कंट्रोल है, उनके बीच में जगह बनाकर अपने चेहरे को यहाँ लाएं और इस तरह से लाएं कि करीब आप एक घंटा बैठ जाएं चुपचाप मेडिटेशन में और इमेजिन करें कि उन पिक्चरों के बीच में अपनी फ़ोटो को, अपनी एक्टिविटी को, अपनी बातों को, अपने उनके लोगों के कनेक्शन के साथ इस तरह से लेके मानो आप उनका पार्ट बन चुके हैं। जब आप इसे को कर रहे होंगे तो आपके अंदर एक विशेष प्रकार की फीलिंग आएगी। ये वो पल है जब आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, आई मीन तरंगों के द्वारा अपनी नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेंट, स्टिमुलेशन दे रहे होंगे।
जी।
ये स्टिमुलेशन जैसे ही आपकी बॉडी में जाएगा और आपकी बॉडी की साठ ट्रिलियन सेल्स एकदम से कहेंगे हाँ ये बिल्कुल सच है, तो आप सर्टेन हो चुके हैं।
जी। जी, आई थिंक ये एक्सरसाइज हमें खूब करनी, आई मीन डेली करनी चाहिए इसका फ़ायदा उठाने के लिए।
यस यस, वेरी ट्रू.
इस एक्सरसाइज को बताते हुए आपने एक शब्द बोला कि आप अपने माइंड में ही गरीब हैं, लेकिन जब मैं अपना देखूं या किसी का भी देखूं, ये चॉइस कभी मेरे को दी नहीं गई। किसी ने आके मेरे को ये नहीं बताया कि भाई आपकी इस तरीके से प्रोग्रामिंग हो रही है। तो ये मेरी चॉइस थी या ये मेरी प्रोग्रामिंग कहीं से ऐसी हो गई कि मेरे माइंड में वो पिक्चर अपने आप बनने लगी?
नहीं, ये चॉइस आपकी नहीं थी, आपकी यहाँ पर कोई भी चॉइस नहीं है सिवाय ये चॉइस के अलावा कि आपको एक माइंड दिया गया था कि आपकी बॉडी कैसे बनेगी, आपके बाल कैसे बढ़ेंगे, आपकी लंबाई कैसे होगी। इसके बाद जितने भी थॉट दिए गए हैं इस यूनिवर्स, इस सोसाइटी ने दिया है और ये सोसाइटी जिम्मेदार है आपके लिए।
और सोसाइटी चाहती है कि मैं एक तरीके से बिहेव करूं।
इसीलिए अगर आप, आप किताब को पढ़ें जिसका नाम है fourth agreement, four agreement, I mean Moel Ruiz की किताब है वो, उसकी कई किताबें हैं।
जी। जी।
याद रखिएगा जितने भी प्रोग्राम आपके की गई है, आपका नाम क्या है ये आपके सोसाइटी ने रखा है, आपका रिलीजन क्या है ये आपको दिया गया है, ये, ये आपने चूज़ नहीं किया, मेरी चॉइस आपकी चॉइस नहीं थी, ठीक है ना।
मेरी चॉइस नहीं थी। राइट। राइट।
आपकी जाति क्या है ये भी आपकी चॉइस नहीं थी, ये सब एक बाई एक्सीडेंट या इंसिडेंस से मिले हैं। उसके बाद आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना ये भी आपकी चॉइस नहीं थी। आप बड़े होते हुए किन बिलीफ्स को जिए ये भी आपकी चॉइस नहीं थी, ठीक है ना।
दिए गए थे।
जब तक आप 21-22 साल के होते हैं, जब आप चॉइस करना शुरू करते हैं, इससे पहले तो आपकी इतनी चॉइस है कि मैं साइकिल ये नहीं तो ये लूँगा, लूँगा साइकिल ही, ठीक है ना। अगर आप, आप खड़े हैं और आपको कहा गया भाई साइकिल लेनी है तो मैं हाँ जी साइकिल चाहिए, तो वो इतनी चॉइस है कि ये वाली नहीं तो ये वाली ले लूँगा, लेकिन साइकिल की जगह आपने जेट तो नहीं कहा ना।
राइट। राइट।
तो इसका मतलब है कि चॉइस भी सोसाइटी नहीं दी है।
हर चीज़ जो आपको दी गई है, हिस्ट्री आपको आई मीन सोसाइटी ने पढ़ाई है, आपकी वैल्यूज़ क्या हैं, इनमें से एक भी वैल्यू आपकी नहीं है। आपके बिलीफ्स जो हैं उसमें से एक भी बिलीफ आपको नहीं दिया गया। सारे बचपन में आप दुनिया ने आपको दिए, इसकी रेस्पेक्ट करनी, इसकी रेस्पेक्ट नहीं करनी, ये काम गलत है, ये अच्छा है, ये आपको खाना है, ये नहीं खाना, इसके खाने से पाप चढ़ेगा, इसको करने से पाप चढ़ेगा। और वहाँ से आपकी जो प्रोग्रामिंग हो गई वो इस तरह से हो गई कि आपने जैसा आपको बताया गया सोसाइटी में, अगर आप वैसा कर रहे हैं तो आपको वहाँ पर रिवार्ड मिलेगा। मान लेते हैं मान लेते हैं आप अपने दोस्तों के साथ पार्टी में गए हैं और आप आज बियर नहीं पी रहे उनके साथ, तो आप एकदम से आउट कास्ट हो जाएंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल, हाँ।
जैसे ही वहाँ बियर पियेंगे तो you are their best friend at that time, ठीक है ना। इसका मतलब यह है कि आपको पता है कि यहाँ पर मुझे क्या करना है, so that I am accepted here. So सारा गेम तो फिर आपकी पर्सनैलिटी वो नहीं है जो आप हैं, आपकी पर्सनैलिटी सिर्फ यहाँ से आई है कि आपने क्या क्या एक्सेप्ट किया है, इसलिए कि नहीं तो मैं आउट क्लास हो जाऊंगा या आउट कास्ट माना जाऊंगा। तो हम सिर्फ और रिवार्ड और पनिशमेंट की पर्सनैलिटी को जीते हैं, अपनी पर्सनैलिटी को नहीं जीते हैं। तो ऑथेंटिक सेल्फ इमेज तो तीन चार साल तक की उम्र के बाद ख़त्म हो जाती है, क्योंकि आपको ये पता होता है का खा गा ए बी सी डी सही लिखूंगा तो टीचर मुझे आई मीन रिवार्ड देगी, नहीं तो फिर किसी और को दे देगी और मुझे पनिशमेंट मिलेगा।
खत्म। ओके।
आपको पता है कि कहाँ झूठ बोलने से आपकी जान बचेगी और किस झूठ को बोलने से आपका पनिशमेंट कम होगा। तो फिर आप झूठ बोलना आपने नहीं सीखा, सोसाइटी ने आपको रिवार्ड और पनिशमेंट का तरीका बता दिया। तो उसके बाद हमारी जितनी भी पर्सनालिटी है वो मैनिपुलेटेड हो जाती है। आप खुद सोचिए कि मैनिपुलेटेड पर्सनालिटी के साथ आप कैसे law of attraction को एंजॉय करेंगे।
बिल्कुल भी नहीं। आई थिंक आपकी आ, जो इमेज होनी चाहिए वो ऑथेंटिक होनी चाहिए, जो आपने पहले बताया, जो पहले तीन चार साल तक आपकी होती है। अगर वो प्लेफुलनेस आपके पास है तो डेफिनेटली आप अट्रैक्ट कर पाएंगे।
बिल्कुल, ऑथेंटिक सेल्फ इमेज हमारी चार पाँच साल के बाद ख़त्म हो जाती है। उसके बाद हम सिर्फ अपनी शो वाली आइडेंटिटी को जीते हैं और हम कहते हैं देखो मेरे पास ये आईफोन है, तो डराने के लिए है ये, समझने की कोशिश करिएगा। मर्सिडीज में भी पांच लोग बैठते हैं और एक छोटी कार में पांच बैठते हैं।
ऑल्टो में भी बैठते हैं।
छोटी कार में पांच लोग बुरे नहीं लगते, लेकिन मर्सिडीज में पांच लोग बुरे लगेंगे।
हाँ, लगेगा गरीब इंसान के पास आ गई, <laughs> गलती से आ गई।
गरीब इंसान की मर्सिडीज है, पांच लोग बैठे हैं, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल एक रोलेक्स का भी वही टाइम देता है और एक टाइटन भी वही देता है, पर रोलेक्स को लोग पहनेंगे इसलिए कि वो अपने आप को सिग्निफिकेंट ओवर अदर्स चाहते हैं। इससे हम कहते हैं कि दूसरे को डराना। खलील जिब्रान की एक कहानी है ना, वो एक आदमी जा रहा था फील्ड में से और एक उसको वो मिला पुतला। उसने कहा तुम कौन हो?
जी।
उसने कहा मैं स्केयर करूँ जो किसान लगा देते हैं, हाँ, डराने के लिए पशुओं को।
डराने के लिए।
उसने कहा तुम क्या करते हो? कहता मैं लोगों को डराता हूँ। तो आदमी ने कहा मैं भी यही करना चाहता हूँ जीवन भर से। तो उसने कहा तुम ये नहीं कर सकते, तो स्केयर करो। आई मीन आदमी ने पूछा मैं ऐसा क्यों नहीं कर सकता? कहता उसके लिए खाली होना पड़ता है पहले अंदर से।
वाह।
मैं खाली हूँ इसलिए मैं डरा रहा हूँ। अगर तुम चूंकि इंसान हो तो तुम तो खाली नहीं हो, और अगर तुम डराने का गेम खेल रहे हो तो तुम इंसान नहीं हो। तो याद रखिएगा, जितनी भी हमारी पर्सनालिटी के अंदर सिग्निफिकेंस ओवर अदर्स है, उसकी कोई जरूरत थोड़ा ही है। वो तो सिग्निफिकेंस ओवर अदर्स है, ठीक है ना, वो तो सिर्फ डराने के लिए ही तो है।
राइट।
ये बहुत ही पावरफुल स्टोरी है, मुझे अच्छा लगता है।
जी सर, आपने अभी ये बताया कि जो मेरे बिलीफ्स हैं, जो मेरी आइडेंटिटी है, या जो भी मैं आज की तारीख में, वो मैं नहीं हूँ, वो कहीं ना कहीं सोसाइटी ने मेरे को दे दिया गया है। तो अगर इस इमेज के साथ और अगर इस व्यक्तित्व के साथ मैं law of attraction लगाने जा रहा हूँ, तो I think मैं वो सब अट्रैक्ट करूँगा जो सोसाइटी मेरे से चाहती है। मे बी सोसाइटी के कुछ अपने नियम हो और वो चाहती है मैं इसी पाथ पे चलूँ और इससे ना दाएं जाऊँ ना बाएं जाऊँ, तो ये पॉसिबिलिटी है।
मैं आपसे भी पूछता हूँ और सबसे पूछता हूँ, आप कोई भी एक ऐसी चीज़ मांग कर देखिए जो आपको एंटी सोशल बना रही हो, अचानक आपको लगेगा यार ये ऐसे society will not like it, फिर मैं क्यों मांगू इसको। आप कई बार ऐसा लगेगा कुछ चीज़ कुछ लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए या कुछ लोगों को दिखाने के लिए मेरे पास ये सब चीज़ें होनी चाहिए। आपकी ऑथेंटिक लाइफ में आपको क्या चाहिए?
तो कहीं ना कहीं अगर मैं कार मांग रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ मैं एक कार मैनिफेस्ट करना चाहता हूँ, तो कहीं ये कार इन्हीं कारणों की वजह से तो नहीं मैं मांग रहा। मे बी मैं मेरी असली डिज़ायर कुछ और है, लेकिन मैं दिखाना चाहता हूँ कि मैं ये ऑन ओन कर सकता हूँ, ये कार मेरी हो सकती है, और सिर्फ इसीलिए मैं लगा हुआ हूँ कि मुझे कार चाहिए या मुझे पैसा चाहिए। मे बी मैं कुछ और डिफरेंट ही करना चाहता था, लेकिन सोसाइटी ने ऐसा कर दिया मेरे को कि भाई ये है तो हम तुम्हें मानेंगे, तुमने कुछ किया, अदरवाइज ठीक है चल रहा है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली बचपन से आप देखेंगे सोसाइटी आपको रिवार्ड देकर आपको वैलिडेट करती है, और अगर आप उस रिवार्ड को मिस कर देते हैं तो सोसाइटी फिर आपको बताती है देखो you have missed it. फिर सोसाइटी आपसे कहती है next time do like this, फिर आप next time do like this करते हैं और फिर आपको कुछ मिल जाता है तो फिर सोसाइटी कहती है now we will clap for you. तो इसका मतलब है कि सारा कुछ आप जैसे लोग यानी कि जो सोसाइटी आपसे चाह रही है उसी में से ही आप 99% कर रहे हो। जिस दिन हमें ये पता चल जाता है कि जो भी हमें ये दिया गया है इसके परे भी मैं हूँ, इसलिए कई बार मैं कहता हूँ कि आपकी लाइफ अलग है और लाइफ की इवेंट्स अलग हैं। यानी कि जो लाइफ की इवेंट आपने जी है वो लाइफ नहीं है, वो इवेंट थी, इसके परे भी लाइफ है, आप इसके परे भी आप हैं।
जी।
वो सिर्फ ये, कई बार मैं कहता हूँ कि आप अपने रोल के अलावा भी कोई और हैं, यही नहीं है कि आप एक डॉक्टर हैं, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, इसके परे भी कोई और हैं जो आप रोल कर रहे हैं, उसके परे भी कोई और हैं। आप इवन आपकी वैल्यूज़ के परे भी कोई और आप हैं। आपके लिए इस समय मेरे लिए इंपॉर्टेंट है कि मैं इस पॉडकास्ट को करूं। जब मैं गाड़ी चला रहा हूँ तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है कि मैं फोकस रखूं और गाड़ी चलानी ढंग से चलाऊं, ठीक है ना।
जी।
जब मैं पैसे कमा रहा हूं तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है पैसे कमाऊं। लेकिन अगर मैं एक ही आई मीन वैल्यू को जीता रहूँ और बाकी को नहीं जीऊँगा तो फिर मुझे ये नहीं पता कि मैं कौन हूँ और मेरी वैल्यू क्या है। यूँ समझिए लोगों को कई बार इस चीज़ का नहीं पता कि रामलीला में वो राम का रोल अदा कर रहे हैं या रावण का। जब मान लेते हैं उसे कहा कि तुम रावण बन गए हो, अब वो रावण सिर्फ रामलीला में है, रावण वो रामलीला में है, लेकिन वो क्या कर रहा है, मान लेते हैं वो उसने आके रामलीला ख़त्म हो गया, अगले दिन भी वो रावण बना हुआ गांव का लड़का है और गांव का ही लड़का उसमें सीता भी बना हुआ है और वो रावण वहाँ पर भी सीता को उठाता है, तो फिर ये गलती है, ये पिटाई का काम होगा, वो पिटेगा गाँव में।
जी।
लेकिन अगर उसने ये कहा कि मैं बहुत अच्छा आदमी हूँ, मैं रावण के रोल में रावण का रोल करूँगा पर मैं यहाँ पर वो काम नहीं करूँगा जो रावण करता है, तो भी आप पिटेंगे। यानी कि आपको पता होना चाहिए कि किस समय पर आपको क्या करना है। जिस दिन आपके पास इतनी जानकारी होगी, जितनी आपके, जब आपके पास ये विजडम होगी, तभी तो आप डिसीजन लेंगे कि मुझे क्या चाहिए या मेरी सेल्फ को क्या चाहिए। आप, आप भी नहीं हैं, आपके परे एक कॉन्सेप्ट है कि आप कौन हैं।
राइट,
वो, वो जो सेल्फ इमेज है उसे हो सकता है इनमें से कुछ भी ना चाहिए, लेकिन दुनिया कह रही है कि तुम्हें ये चाहिए, और जिधर से भी निकलोगे यही कहेगी भाई तुमने, तुमने ये क्यों नहीं करा अब तक, तुमने ये क्यों नहीं करा, तुमने ये क्यों नहीं करा। और तुम ये कह रहे हो कि मेरी सेल्फ ये कह रही है कि इसको गिव अवे करने पे ही मुझे तो मजा आएगा।
मज़ा आएगा, राइट, डेफिनेटली।
ठीक है ना। एक आदमी, मैं देखते ना हम कई बार कि एक आदमी कह रहा है कि मुझे सर कुछ, कुछ एक करोड़ रुपए आ जाएं, मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ, मर्डर करने को तैयार हूँ। ऐसे ही आप बहुत सारे लोगों को देखेंगे कि मेरे पास 400 करोड़ से मैंने दान कर दिए और वो अब एक अभी एक कुटिया में ऋषिकेश के ऊपर पहाड़ों में अपना मस्ती के साथ ज़िंदगी जी रहा है।
आई थिंक ये गुजरात में अभी हाल फिलहाल में हुआ था, एक कपल ने अपना सारा जी।
कई लोगों ने किया गुजरात में तो। हाँ, तो इसका मतलब है कि उनकी सेल्फ को रीड करना, अपनी सेल्फ को रीड करना और दुनिया की एक्सपेक्टेशन को रीड करने में बहुत बहुत फ़र्क आपको नज़र आएगा। आपका law of attraction बेसिकली वहाँ से जाना चाहिए कि आपको क्या करना है। और अगर आप सेल्फ इमेज को भी सुने तो वहाँ पर एक चीज़ ज़रूर आती है कि you must, you must grow positively and you must contribute also.
जी। तो सर पॉडकास्ट के लास्ट में जिस सवाल से हमने ये पॉडकास्ट शुरू करा था उसी से ही मैं अंत करना चाहूँगा। एक बार अगर आप फिर से हमारे दर्शकों को ये बता दें कि किस तरीके से आप मनी की frequency के साथ कनेक्ट हो सकते हैं, जो आपने बताया था बिलीफ, वैल्यूज़, आइडेंटिटी, कमिटमेंट, एक बार हल्का सा फाइनल पॉइंट्स में रिवाइज कर दे तो आई थिंक वो बेटर रहेगा।
देखिए, सब सबसे पहली बात है कि जब भी आप पैसे के लिए अपनी frequency को बड़ा करें तो सबसे पहले पैसे के लिए बड़े वाई को ढूंढें, बड़े पर्पज़ को ढूंढें।
जी।
सिर्फ ये नहीं कि मुझे ये कार मिल जाए, ठीक है कार तो मिल जाएगी, ये तो उतनी ही डिज़ायर है जितनी रिक्शा वाला कहता है मुझे ढाई सौ रुपये मिल जाए। एक केले बेचने वाला कहता है कि मेरे ये सौ दर्जन केले लेकर आया हूँ, साठ दर्जन पर मेरा ब्रेक इवन आ जाएगा, अस्सी दर्जन पर मेरा आ जाएगा, बीस दर्जन नहीं भी है बिके तो कोई बात नहीं, उतना उसका हो जाता है, रोज़ हो जाता है, तभी वो अगले दिन खड़ा होता है।
जी।
तो जब आप पैसे की, बड़े पैसे की बात कर रहा हूँ मैं, पैसा तो हम सबके पास आया ही है, सर्वाइवल तो हमने भी किया, सभी ने किया, तो सर्वाइवल तो चलता ही रहेगा। सर्वाइवल तो हर आदमी का चल रहा है जितना आप मांगेंगे। अगर आप वेल्थ की बात करते हैं तो आप एक बड़े पर्पज के साथ जुड़ें। बड़ा पर्पज का मतलब है कि जहां पर आप लोगों की लाइफ में कोई इम्पैक्ट डालें।
उस पैसे को जब आप अट्रैक्ट करेंगे तो कार भी आपके पास आएंगी आएंगी, ज़्यादा आएंगी जितनी आप सोच रहे हैं। आपकी ड्रेस भी बेहतर आएंगी और लोग भी ज़्यादा आएंगे, ठीक है ना।
राइट।
लेकिन अगर आपने एक ही कार के लिए मैनिफेस्ट किया है तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आप यूनिवर्स में आए थे बहुत बड़ा काम करने के लिए और आपने, आप यूँ समझिए भगवान शंकर आपके सामने खड़े थे, उन्होंने कहा आपसे खुश होकर कि आप यूनिवर्स में आए हो, आप मेरा सोल हो, बताओ क्या चाहिए। और आपने कहा सर मुझे एक टॉफ़ी चाहिए, तो उसने कहा टॉफ़ी ले लो, खुश रहो, टॉफ़ी दे ले लिया आपने।
खुश रहो।
तो जब भी आप पैसे को, वेल्थ को अट्रैक्ट करें तो बड़ा पर्पज़ लें, बड़े पर्पज़ के साथ अपनी पहचान को भी इम्प्रूव करें। आपकी पहचान को दबा दिया है इमोशनल पॉइजन ने, बेकार के बिलीफ ने, लोगों की बातों ने, पाप की अपब्रिंगिंग ने, वहाँ से उसको लिबरेट करें।
जी।
इमेजिन करें कि आपकी सेल्फ इमेज चारों तरफ से पहाड़ों को तोड़ते हुए जहाँ दबी पड़ी है उन पत्थरों को हटा रही है, और आप एक सुपर ह्यूमन करके अपनी एक नई विजन को गेन कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि अब मुझे क्या चाहिए। फिर ढूंढे कि मेरे लिए बेसिकली अब इंपॉर्टेंट क्या है इस पर्पज़ को पूरा करने के लिए, इस पहचान को जीने के लिए। उसके बिलीफ चारों तरफ से इकट्ठे करें। आप वो नहीं है जो सोसाइटी ने आपको दिया है, ये बताया कि आप ये हैं, वो तो गलत बताया उन्होंने, अधूरा बताया, लेकिन आप उसके परे हैं। जब आप इन चीज़ों को लेते हैं तो आप एक नई पहचान के साथ एक नए अवतार में आते हैं, और वो अवतार बेसिकली यूनिवर्स आपके साथ जुड़ता है कि ये मेरा क्रिएटर है। उस समय प्रकृति को पहला पुरुष मिलता है आपके रूप में। सांख्य दर्शन में कहता ना कि प्रकृति को पुरुष चाहिए कृति में कन्वर्ट होने के लिए, क्योंकि प्रकृति खुद ही कन्वर्ट नहीं हो सकती, ये माइक खुद नहीं बना, इसके लिए क्रिएटर था।
जी। राइट, किसी ने बनाया। राइट।
लेकिन उसने कहा कि मेरे पास सारा कुछ है इसको बनाने के लिए, क्रिएटर तुम बनो। ये दृष्टा भाव है जिसको हम अगले पॉडकास्ट में ले सकते हैं कि दृष्टा भाव क्या होता है।
जी।
तो ये प्रकृति दृष्टा भाव आपका सुनती है जो भी आप कहेंगे। बस सवाल यह है कि आप कहाँ से उसे ले रहे हैं, यानी कि एक सरफेस लेवल से ले रहे हैं उस लॉ ऑफ अट्रैक्शन को, या एक डीपर लेवल से।
जी।
सरफेस लेवल पर लेंगे तो आप फेल होंगे, कई बार थोड़ा बहुत मिल भी जाएगा, और आप कई बार सालों तक लगे रहेंगे, पैसा कमाकर ट्रेनर को देते रहेंगे कि लो जी मेरा लॉ ऑफ अट्रैक्शन लगा दो। लेकिन अगर डीपर लेवल पर आपने बदलाव कर लिया, आपने पेनफुल मेमोरीज से, अपराध से, अंदर की रंजिशों से, अंदर के फोबिया से पीछा छुड़ा लिया, अपने फ्यूचर को ब्राइट करना शुरू कर दिया, अपनी सेल्फ इमेज को बड़ा करना शुरू कर दिया, तो आप जो चाहेंगे वो अट्रैक्ट करेंगे according to according to the law of prosperity.
जी। धन्यवाद सर, आपने हमारे सभी प्रश्नों का उत्तर बहुत अच्छे तरीके से दिया। मैं जानता हूँ कुछ प्रश्न थोड़े अटपटे भी लग सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है उसे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट सेशन जब भी हम सर के साथ करें उसके स्टार्टिंग में हम आपका क्वेश्चन लेने की कोशिश करेंगे, तो ज़रूर लिखेगा। Thank you very much.